दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा email ID ka password kaise pata karte hain। अगर आप अपनी email ID ka password bhul gaye हैं तो आप 3 से 4 मिनट में अपनी email ID ka password pata kar सकते हैं। मैं आपको 100% रियल ट्रिक बताऊंगा। मैं आपको दो आसान ट्रिक बताऊंगा। दोनों में से एक ट्रिक आपकी email ID पर वर्क करेगी और आपकी email ID ka password आपको मिल जाएगा। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में जीमेल ऐप को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में जीमेल की प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से स्लाइड करना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी सिक्योरिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आ जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी password मैनेजर, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपकी email ID और password दोनों ही मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देता, इस तरह से ऑप्शन आते हैं, यहाँ पर कोई भी password सेव नहीं है password मैनेजर में, तो फिर आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर में आपकी email ID की प्रोफाइल आपको दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको इस एरो पर क्लिक करना है। अगर आपने अपने फोन में एक से ज्यादा email ID लॉगिन की है तो आपको कोई दूसरी email ID सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे password मैनेजर में आपको गूगल डॉट कॉम का ऑप्शन मिल जाएगा। कुल मिलाकर अगर आपका password आपको यहां पर नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है, अपनी email ID को चेंज कर देना है। इसके बाद दोबारा से password मैनेजर में आना है। तो यहां पर आप देखेंगे जितने भी password आपके सेव होंगे वो आपको यहां पर मिल जाएंगे। गूगल डॉट कॉम के अंदर आपकी email ID ka password आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल का जो स्क्रीन लॉक है वो आ जाएगा, आपको इसे यहां पर इंटर कर देना है। तो यहां पर आप देखेंगे हमारी email ID ka password यहां पर दिखाई दे रहा है। अगर आप यहां पर आई बटन पर क्लिक करेंगे तो password आपको दिखाई देगा जिसे मैंने ब्लर किया हुआ है। कॉपी बटन पर क्लिक करके आप password को कॉपी भी कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए इस तरह से आपको यहां पर password मैनेजर में आपका password नहीं मिल रहा है, जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था, यहां पर ये वाली email ID में यहां पर password मैनेजर में कोई भी password दिखाई नहीं दे रहा है। सॉरी, यहां से हम चेंज करते हैं इसको और यहां पर आप देखेंगे password मैनेजर में कोई भी password सेव नहीं है। तो इस तरह से अगर आपका password आपको नहीं मिल रहा है तो मैं अब आपको दूसरी ट्रिक बता देता हूं। दूसरी ट्रिक आपके फोन में 100% वर्क करेगी। तो आपको यहीं पर आना है सिक्योरिटी वाले सेक्शन में, इसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है। तो यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आप देखेंगे यहां पर password, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आप देखेंगे email ID ka password इंटर करने का ऑप्शन हमें मिल रहा है, लेकिन हमें email ID ka password तो याद ही नहीं है। तो हमें क्या करना है, यहां पर फॉरगॉट password पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का स्क्रीन लॉक वेरीफाई कर देना है कंटिन्यू पर क्लिक करके। अगर आप स्क्रीन लॉक को वेरीफाई कर देंगे तो क्या होगा, आपको एक नया password क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यानी कि पुराना password अगर आप भूल गए हैं तो उसे भूल जाइए, उसे याद करने की जरूरत नहीं। आप यहां पर एक नया password क्रिएट कर सकते हैं।
एक नया password बनाकर अपनी email ID को कहीं पर भी लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद स्क्रीन लॉक आ जाएगा, इसे आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे password चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना एक न्यू password क्रिएट कर लेना है। Password यहाँ पर मैंने इंटर कर दिया है, न्यू बॉक्स में password इंटर करना है। फिर से सेम password को यहाँ पर आपको कंफर्म करके नीचे चेंज password पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पॉपअप आएगा, फिर से आपको चेंज password पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो password है वो चेंज हो जाएगा, एक नया password हमारा बन गया है। पुराने password की हमें ज़रूरत नहीं है। अब नए password की मदद से हम अपनी email ID को कहीं पर भी लॉगिन कर सकते हैं, नई email ID से कहीं पर भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप अपनी email ID का password पता कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप email ID का password भूल गए हैं और आप लॉगिन ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, ये तो पहले से लॉगिन था हमारा अकाउंट, तो यहां पर हमने password को चेंज कर लिया। लेकिन अगर दोस्तों आप email ID के password को फॉरगॉट करना चाहते हैं, यानी कि आपने email ID अपने फोन में लॉगिन नहीं की है, आप लॉगिन करने जा रहे हैं और आपको password याद नहीं है, तो फिर आपको password को फॉरगॉट करना होगा। इस टॉपिक पर मैंने पहले से वीडियो बना रखा है, यहां पर आपको वीडियो नजर आ रहा होगा, इस वीडियो को जरूर देख लेना। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में नाइस वीडियो जरूर लिखना।